हलो दोस्तों आज हम लों फिर देखेंगे कुछ इन्पोर्टेंट्स को यानि कि महत्पूर्ण को जो पेपर में बार बार रिपीट होता है तो चलिए सबसे पहले हम लोग फर्स्ट नंबर कोस्टन को आप देखिए इसको दिया का यह कोस्टन है रूट अंडर 6 प्लस रूट रूट अंडर 6 प्लस रूट अंडर कैह 2 시죠 इकोल इस का वेल्यू लिख प्रास्थ सकते इसको दो इससको और दोनों के बीच फैक्टर के जो difference जो होना चाहिए तो एक का होना चाहिए जैसे अगर थीरी इंटू कर देते हैं टू तो दोनों के अगर हम लोग गुना करेंगे तो तीन दूना कितना आपका चलाएगा छोग ठीक है अब दोनों के बीच में तीन और दो के बीच में अंतर जो रह गया डिफ्रेंस जो कितना काएगा एक काएगा इस टाइप के परस्त में यह हमेशा ध्यान रखेगा अब देखें आपको आंसर बताना इसको सेक्टों में बता देगा तो जब भी अगर यहां PLUS रहे ठरें day थीक है तो इसमें बरावला और होगा यहां की बरावला अंसर होगा तो आपको देखेंखेंग को अगर काँ देखें iss तरीपा से स bubbiness थीक है यहां क्या देखेंगे प्लस जब रहेगा आपको रूट के अंदर में तो बरावाला भेलू अंसर होगा अगर माइनस में रहेगा तो छोटा वाला आंसर होगा ठीक है मेरे ख्याल से आप समझ गया होगा तो चलिए अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट कोस्टन को देखिए पहुत ही आसान है इसलिए इसको एक बारबारी की से सबसे पहले पर दो संख्याओं का लास यानि LCM जो दिया गया है तीस है तथा मस यानि क्या HCF पांच है उनमें से एक संख्या 10 है तो दूसरी संख्या क्या होगा अब आप जानते होंगे अगर पहले से भी पर होगे LCM ठीक है LCM इंटू क्या कर देते हैं हम लोग HCF LCM इंटू क्या हो जाएग HCF ठीक है इकोल टू पहली संख्या इंटू कितना दूसरी संख्या ठीक है अभी सी को पर लिकाल देना है तो दोनों को दे दिया पाली आनि की LCM कितना आपका दे दिया है 30 तो यहां लिख लिजिए 30 ठीक है HCF कितना आपका दे दिया है 5 और पहली संख्या आपका दे दिया कितना चला याप 15 तो इस फर्मूला से आप कोई भी दे तो आपको पहली संख्या दूसरी संख्या देगा एक संख्या देगा आपको LCM पूछे या आपको LCM पूछे कुछ भी पूछ सकता है तो इस फर्मूला से आप आसानी से इस टाइप के प्रस्ट के कोई भी प्रस्ट का आंसर आप दे सकते हैं मेने ख्याल से आप समझ गए होंगे तो चलिए आम लोग देखते हैं नेक्ष्ट इस संख्या एक सो पचीस हो तथा लस एवं मसा यानि LCM एवं ECF का योगी गारा सो पचास हो तो दूसरी संख्या कितनी है बाड़ी किसे समझे अब देखिए बोला गया है तो इस टैप के प्रस्टों को कैसे बनाएंगे तो देखिए ECF आप हम मान लिए मसा ले लिए मान प्रस गुना है तो एस एफ हम एक से ले ली तो LCM इसका क्या हो जाएगा यानि कि लासा क्या होगा तो पैंतालिस एक्स होगा ना समझ रहे होंगे आगे अगर पढ़ते हैं यहां अगर देखें तो LCM एवं ECF यानिकि लासा एवं मासा का यूग जो देदिया है कितना एक गारा सो पचास अगर इसको एक स्के भैड़ू लेते हैं तो कितना लिखेगा 1150 बटा कितना चीहालिस अगर तेश से अगर केंसिल आउट करते हैं तो दो बार में और यह कितना बार में पांच और फिर कैंसील आउट किजिए तो कितना चलाएगा पचीज यानि एक से लिकल गिया हम लोग का कितना लिकल गया समझना है बाड़ी किसे है लिख लेकिन पूछा है कि इसमें दूसरी संख्या कितनी है तब ही आपको परें ध्यान अगर इस से इंट्टू क्या होता है सिय पहली संख्या ठीक है इंट्टू कौन सी संख्या दूसरी संख्या वस अभी सी पर लिकाल दीजी तो आपका LCM जो लिख ले गया है तो LCM के जगहाप कितना लिखेगा पैतालिस गुने 25 ऑव कितना एप 122 एक संख्याइस में कितना दे दिया है 125 ठीक है 125 इंट्व कर दिजिए एक अब साइज को काटा पीटी कैंसिल आउट करते हैं तो कितना और पांच बार इस से अगर इसको केंसिल आउट किजिए बार पांच बार में अब 45 में पांच से गुना कर दीजिए तो कितना आजाएगा 55 25 20 और दूब 22 तो हम लोग के क्या चला है एक्स वही एक्स जो तो पुछा है कि तो दूसरी संख्या कितनी है तो दूसरी संख्या कितना आ जाएगा आपका तो दूसरी से आप समझ गए होगे थोरा सा कोस्टन में लेवल था इस टाइप के प्रस्ति में हमेशा आप उलस्ती हों तो चलिए अब हम देखते हैं और नेक्स्ट कोस्टन को इस को आप देखिए एक बार पाले सबसे पहले बारी किसले और चौशोबिस रुप्या को तीन म 63 सबसे पहले इस टाइप की ने शैस यहना चार सबकर के ह болगता हुए पर लिहीं हम हम लोग तरहा है तो सबसे पहले इस टाइप के एक बटा दो दे दिए आपका एक बटा चार क्यों तो क्या करते हैं दो तीन और चार के लेतें वो लोग लेते हैं क्या Sharp लोग नज भीम होगे संवजिये बारी की से इतना का यंवहनो लोगत क्या है Polizeem लभाध कितना आपका चलाएगा रहा और पड़तेक टो का करेंगे इसमेंभी बारा से गुना कर देंगे इसमेंभी और इसमें इसको अगर केंसे लाउट की जिए गाते ही चलाएगा चार और यहापका चलाएगा कितना तीक है तो आइस के रेसियो जैय आ गया तो six is to four is to कितना गया थीडिया यनिवार चार नूपात तीन अभव इसमें कि तीसरा मित्र का भाग क्या होगा तो तुसरा और तो तीसरा के भागा आपको बताना है तो तुसरा जिसका भाग मताना उसको हम लोग लिखेंगे गे थीक है तोटल के कितना जोड़ला पाएगा उसको हम लोग लिख लेंगे नीचे ठीक है अर्टोटल राशी से हम लोग क्या करेंगे इसमें गुना कर लेंगे तो 600 कितना दे दिया गया है यह करा ना profitн कितना कर दिए है आगला स्कारे से अंती कितना सी कितना गया जर। ठीक है अभी कितना हो जाएगा एक m4D अगर इसमें आपको b के भी भाग पुष सकता है यानि कि बी यानि कहने का मतलब कि दूसरा मित्र क्या भाग कुछ सकता था ठीक है तो दूसरा मित्र तो दूसरा ही कितना इसका चार है तो इसमें 48 में कितना से हम लोग गुना कर लेते चार से समझेगा बारी किस्से हैं चार से गुन्हा कर लेते हैं अगर पहला पुश्टा थीक है तो mails के पुश्टा तो 38 में कितना से 9 Ey इंटू कर लेते छे से कर लेते हैं और इसलिए इसको तीसवारा के पुछां तो 38 में 3 से उपर जाता और यह तो canc 여 मिने ख्याल से यहां तक आप समझ गया कोई भी प्रोब्लिम नहीं होगा तो चलिए और देखते हैं लोग नेक्स्ट कोस्टन इस को आप देखी एक बार बारी की से पढ़िए यदि एक सी कोईल टू फाइव वाइव वाइव कोईल टू टू हो तो एकस के पाउंड कितना है प्लस वाई के पाउंड एकस का मान क्या होगा एक सेह असानी तरीका से आप बना सकते हैं एक से हैं इसका पाउंड वाई है और वाई के पाउंड कितना देजा है एकस इसी तरह से वाई एकस यहां टू लिखतेुन ऑ कर लिए तो इससे कोई मतलब नहीं हम लोग वेलू पूट कर लिए तो टूब ने टू की जीए गए इस तदीका से 5-5 ठीक है तो कितना चलाएगा आपका पावरपांच है का मतलब कहा होगा दो गूने दो गूने दो गूने दो अब इंटू कर दीजिए 2 दूना 4 चार दूना 8 दूना 16 122 अब बस ये दोनों के जोड़ दीजिये तो 32 और 25 जोड़े गात कितना चलाएगा 57 सेवेन या नहीं संतावन कौन सा आंसर हो जाएगा सी इजी था इस टाइप के फ्रस्त आप ऐसे सेकिनों में बना सकते हैं जो भी हम लोग कोस्टन जो भी बना रहे हैं तो यह ध्यान रखना है टोटल प्रिभी एस पेपर का आपका पेपर में पूछा गाया ही ठीक है तो